नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं विजय। बच्चों, आज हम लोग लाइबनिज प्रमेय के द्वारा या लाइबनिज प्रमेय के उपयोग के द्वारा हम लोग क्या करने वाले हैं, क्वेश्चन बनाने वाले हैं। तो चलिए आज का हम पहला क्वेश्चन आपके लिए लेकर के आए हैं प्यारे बच्चों। यदि y is equal x to the power n minus one log x, तो सिद्ध कीजिए कि dny is equal n minus one factorial upon x। चलिए शुरुआत करते हैं, देखते हैं बच्चों। देखो हमें यहां पर दिया है y is equal x to the power n minus one और ये हो गया कितना log x। इसको आप मान लीजिए समीकरण नंबर एक। सबसे पहले ये देखिए कि आपको nवां अवकलन निकालना है, बिल्कुल निकालना है। तो हमने यहां पर x power n minus one देखा। अब देखो हम जानते हैं dn x power n जब होता है तो इसका होता है n factorial, यानी x finish हो जाता है। और जैसे ही हम n plus one करेंगे और x power n करेंगे तो ये होता है जीरो, याद रखिएगा। तो इसलिए सबसे पहले हम इसका n minus one time अवकलन करेंगे। तो समीकरण एक का, ये देखिएगा, समीकरण एक का x के सापेक्ष, x के सापेक्ष n minus वनवा अवकलन करने पर, चलो ऐसा क्यों कर रहे हैं समझ में आ गया होगा, बता दिया मैं। सेम सेम होने से n factorial आएगा, ज्यादा होने से जीरो आएगा, और यदि कम करेंगे तो भी यहां पर x वगैरह आएगा तो उससे दिक्कत हो सकता है। इसलिए हम लोग क्या करें, यहां पर समीकरण एक का x के सापेक्ष n minus one अवकलन करेंगे। तो आपने dn minus one ये y लिया, यहां पर भी dn minus one और x to the power n minus one log x लिया। ठीक है बच्चों, अब यहां पर हम बाइनोमियल थ्योरम लगाने वाले हैं। कौन से थ्योरम लगाने वाले हैं? बाइनोमियल थ्योरम। तो ये कितना हो गया, इसको रहने दीजिए, या फिर एक काम करो y n minus one write कर लो। बाइनोमियल थ्योरम से पहला देखिए n minus one x to the power n minus one और ये हो गया इंटू log x, वैसी का वैसी। फिर यहां पर आएगा n minus one time कर रहे हो तो n minus one C one, यहां पर आएगा d n minus one के बाद n minus two, x power कितना n minus one, देखते जाइए, और यहां पर आएगा d log x, ठीक है ना, प्लस यहां पर आएगा n C two d power n minus three, sorry n minus one C two, n minus one C two d power n minus one three, X power n minus one और डी स्क्वायर लॉग एक्स, ये इस ढंग से आते जाएगा, है ना। डैश डैश एंड वन कितना करोगे आप, तो यहां पर आपको मिला वाई एन माइनस वन। ये देखो मैंने आपको यहां पर फार्मूला बताया, देखिएगा d power n x power n n factorial होता है, तो यहां पर d power n minus one x power n minus one है, क्या लिखोगे, n minus one factorial write करोगे। ये हो गया कितना लॉग एक्स, यहां पर देखिए ये हो गया n minus one C one, तो एन माइनस वन हुआ, या फिर नहीं करना चाहते हो तो n minus one C one write करो, और डी एन माइनस टू और एक्स एन माइनस वन, यहां पर ध्यान देना ये आ जाएगा कितना वन अपान एक्स, क्योंकि देखो एन माइनस टू तक ध्यान देना एन माइनस टू तक आपका डिफ्रेंशिएट होगा और बाकी फिर एक डी बचेगा, सॉरी एन माइनस वन तक, तो एक ध्यान देना जैसे कि डी एन माइनस टू और आपके पास कितना है x power n minus one, है ना। इनमें से आपने डी एन माइनस वन को यहां पर ले लिया इतना और एक डी पावर माइनस वन बचा है, तो ये इसका क्या हो गया, इसका तो हो गया वन, भाई एक वन हो गया, और d power one upon d हो गया, और वन अपॉन डी क्या होता है, इंटीग्रेशन होता है, तो इंटीग्रेशन करेंगे तो यहां पर क्या मिलेगा, एक्स मिलेगा, तो यहां पर आपको मिलेगा, सॉरी ये एक्स मिलेगा बच्चों, यहां पर क्या मिलेगा, एक्स मिलेगा, और लॉग एक्स का कितना मिलेगा, डी लॉग एक्स का वन बाई एक्स मिलेगा, फिर plus n minus one C two, ये क्या हो जाएगा, x power n minus one, n minus three है, तो यहां पर क्या मिलेगा, एक्स स्क्वायर बाई टू मिलेगा। फिर, फिर डिफ्रेंशिएट करेंगे इसका, एक बार और इंटीग्रेट करेंगे, डबल करेंगे तो एक्स स्क्वायर बाई टू मिलेगा और इसका minus one by x square मिलेगा। इस ढंग से चलता रहेगा, ठीक है। तो सॉरी क्या मिला आपको, आपको मिला वाई एन माइनस वन, ये देखिएगा इज इक्वल, यहां पर हुआ एन माइनस वन फैक्टोरियल, यहां पर हुआ लॉग एक्स, ये देखो लॉग एक्स और प्लस, ये देखिएगा यहां से देखो ये x से x कैंसिल हो गया, यहां से x square x square cancel हो जाएगा। इसका मतलब इधर जो भी है कहीं भी x नहीं रहेगा बच्चों, यानी हम इस पूरे को इधर जितना भी आएगा सब x से रहित पद होगा। क्या होगा, x से रहित पद होगा। तो आपको क्या मिला यहां पर, x से रहित पद। अब देखिए हमको निकालना है nवां अवकलन, तो हम लोग क्या करेंगे, x के सापेक्ष पुनः अवकलन कर देंगे। अब x के सापेक्ष अवकलन करेंगे, एक बार और अवकलन कर देंगे, तो क्या मिलेगा आपको, ये मिलेगा y n N minus one factorial वैसी रहेगा, लाग एक्स का वन बाई एक्स और एक्स से रहित पद मतलब कांस्टेंट है जीरो, तो फाइनली आपको मिला प्यारे बच्चों n minus one factorial upon कितना एक्स। यही हमको क्या करना था, प्रूव करना था, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है ये समझ में आया होगा आपको। तो देखिए बच्चों अगला क्वेश्चन हमारा है समीकरण x square d two y upon d x square plus x d y by d x plus y is equal zero का एन बार अवकलन करना है। चलो इसको हम लोग और क्या राइट कर सकते हैं, देखो x square d square y upon d x square को वाई टू, फिर एक्स वाई वन और ये हो गया वाई इज इक्वल जीरो। ये देखिए समीकरण नंबर एक मान लीजिएगा, समीकरण एक का एक्स के सापेक्ष एनवा अवकलन करने पर, चलो तो मैंने यहां पर राइट किया dn x square y two, चलो राइट कर लो इसको, और मैंने यहां पर राइट किया dn x y one और यहां पर राइट किया dn, D N Y. यहां पर हम क्या करेंगे, लाइबनिज प्रमेय का उपयोग करेंगे, लाइबनिज प्रमेय। तो बच्चों यहां पर मैं एक चीज बता देना चाहता हूं, कहां dn करते रहोगे आप, डायरेक्ट क्या करो, y2 है तो y2 u बनता है, तो y2 का n बार अवकलन करोगे हमेशा yn plus two बनेगा, ध्यान देना yn plus two बनेगा, और यहां पर एज it is right करना एक्स स्क्वायर प्लस इसके बाद nc1, इसको एक कम कर देना, yn plus two को yn plus one कर दो, एक्स स्क्वायर का अवकलन करो, इस तरीके से चलता जाएगा। अब ये nc2 होगा यहां पर और yn plus one कम होगा, yn होगा और टू एक्स का टू होगा। तो पहला वाला लाइबनिज प्रमेय से कंप्लीट हो गया। आप पूरा प्रमेय लगाओगे dn u v ये सब कर, मत करिए, है ना, डायरेक्ट इसको क्या कीजिएगा, ये देखो dn है तो y2 तो u बनना है, y का हमेशा y2 का yn plus two होगा n अवकलन, एक्स स्क्वायर वाई सी। अब इसके बाद आपको मालूम है, है ना, nc1 nc2 चलता है, तो nc1, अब इसमें n minus one होगा यानी एक कम करेंगे तो yn plus one और इसका डिफरेंशिएट टू एक्स, इस तरीके से चलता जाएगा। सेकेंड यहां पर y one है तो yn plus one हुआ, यहां पर क्या हो गया x हो गया एज it is, फिर nc1 हुआ, yn हुआ, x का वन हुआ, ठीक, और तीसरा वाला तो डायरेक्ट yn है और इज इक्वल जीरो। तो ये लाइबनिज प्रमेय लग गया, बस सिस्टम यही अपनाइएगा तो आपको पूरा बन जाना है प्यारे बच्चों। क्या मिला देखिएगा, एक्स स्क्वायर आपको मिला y n plus two plus इसमें क्या मिल गया देखो n c one y n plus one two x, n y n plus one और ये हो गया कितना टू एक्स, ठीक है, इस ढंग से बनेगा। और तीसरा यह आएगा एन सी टू, तो एन सी टू को एन एन माइनस वन और अपॉन वन इंटू टू और ये आएगा वाई एन इंटू कितना हो गया टू हो गया। फिर प्लस यहां पर क्या आएगा x y n plus one यहां पर आएगा, प्लस यहां पर आएगा एन वाई एन ये हो जाएगा, प्लस यहां पर आएगा वाई एन। चलो मैंने राइट कर लिया इसको पूरा। तो यहां पर ये देखिएगा x square y n plus two plus इसमें देखो टू एन एक्स, ये देखिएगा टू एन एक्स ये हो गया वाई एन प्लस वन, यहां पर टू से टू कैंसिल हो गया, आपको मिला, मल्टीप्लाई करेंगे गुना करेंगे n square y n minus n y n plus यहां पर हुआ x y n plus one plus n y n plus कितना वाई एन। इनको हम कैंसिल करेंगे, आप यहां पर कॉमन निकालिएगा x square y n plus two plus कितना हो गया ये हो जाएगा टू एन प्लस वन और ये हो जाएगा x y n plus one plus कितना, इनमें और इनमें वाई एन कॉमन निकालिएगा n square plus one y n is equal कितना हो गया जीरो। तो आपने पाया बच्चों x square y n plus two plus two n plus one x y n plus one plus n square plus one y n is equal zero. तो ये आपका लाइबनिज प्रमेय है। तो चलिए बच्चों और एक क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। देखिए आपके स्क्रीन पर क्या सीन हो रहा है, देखिएगा। यदि y is equal log x upon x तो सिद्ध कीजिए y n is equal minus one to power n, n factorial x to the power n plus one, log x minus one minus one by two minus one by three minus dash dash one minus one by n. तो आपने क्या किया, ध्यान दीजिएगा, ये देखो सबसे पहले ये देखिएगा, जैसे कि आपके पास y है तो आप क्या कीजिए वन अपॉन एक्स और ये क्या कीजिए log x, ठीक। तो यहां पर हम u किसको मानने वाले हैं वन बाई एक्स को, और v किसको मानने वाले हैं log x को, ध्यान देना। तो यहां पर देखो u one by x v log x। अब इसमें ये देखिएगा आप क्या करने वाले हो, यहां पर सबसे पहले dn, इसका dn करोगे वन बाई एक्स का। तो बच्चों आपने सीन किया है dn a x plus b to the power कितना माइनस वन, ये होता है minus one is to power n, n factorial a power n. तो यहां पर हो जाएगा a x plus b to the power कितना एन प्लस वन, यही जानते हो आप। तो बस इसी के हिसाब से हम इसको क्या करेंगे सॉल्व करते जाएंगे। तो चलो इसका उपयोग करें, तो minus one is to power n, n factorial, अब ये तो है ही नहीं है, है ना, अपान कितना एक्स टू दी पावर कितना एन प्लस वन।
ठीक है। और यहां पर क्या करेंगे, डीवी, डीवी करेंगे तो डीवी का क्या होगा, वन बाई एक्स होगा, ठीक है। और देखो d n minus one, one by x करेंगे तो क्या आ जाएगा, एन के जगह एन माइनस वन, यहां पर आ जाएगा कितना, एन माइनस वन फैक्टोरियल, यहां पर आएगा upon x to the power कितना एन, ठीक है। इसका डी स्क्वायर भी करोगे कितना पाओगे, minus one by x square. तो इस ढंग से d power n minus two करते हैं वन बाई एक्स, इस ढंग से आप करते जाइए, n minus two, n minus two factorial आपके पास आएगा x power n minus one, और डी क्यूब we करोगे तो यहां पर आएगा माइनस, यानी ऊपर जाएगा x power minus two minus minus तो टू अपान कितना आएगा एक्स क्यूब, एक प्लस एक माइनस चलेगा, ठीक है। तो चलिए अब आगे हम लोग क्या करते हैं, बढ़ते हैं। देखो समीकरण एक का एनवा अवकलन x के सापेक्ष है ना, x के सापेक्ष एनवा अवकलन लेबनिज प्रमेय की सहायता से करने पर, चलो करो लेबनिज प्रमेय लगाओ, तो डी एन ये हो गया y is equal d n one upon x into कितना log x। चलो तो मैंने अप्लाई किया डी एन पहला हुआ वन बाई एक्स, यहां पर log x हुआ plus n C one d n minus one one upon x d log x, n C two d n minus two one upon x d square log x plus n C three, ये देखते जाइएगा, n C three d n minus three one by x d cube और ये हो गया log x plus dash dash and so on. ये देखिएगा कहां तक जाना है, एन तक जाना है, ठीक है ना। डैश डैश एंड सो ऑन कहां लास्ट होगा अपना एन, यानी एन सी एन, यानी यहां पर क्या आएगा वन बाई एक्स और यहां पर डी एन और ये आ जाएगा log x, ये इस ढंग से आएगा। तो चलो अब इसको सॉल्व करते हैं। इसका वाई एन हुआ, इसका क्या हुआ minus one is to power n, n factorial upon कितना x power n plus one, log x as it is होगा, ठीक है ना। फिर एन सी वन का एन या एन, एन सी वन ही रख सकते हो, इसका आएगा minus one is to power n minus one, n minus one factorial upon यहां पर कितना आएगा भाई, यह आ जाएगा एक्स पावर एन और यहां पर आएगा वन अपान एक्स।
ठीक है, इस तरीके से आ जाएगा। इस प्रकार एन सी टू का n, n minus one, one into two ये आ गया, है ना, और वन अपान एक्स का minus one is to power ये हो जाएगा n minus two, n minus two factorial, और नीचे एक कम होते जा रहा है, देखो एक्स पावर यहां पर आएगा, एन है तो एन माइनस वन आ जाएगा यहाँ, और इधर क्या आएगा आपके पास, एक मिनट बच्चों इधर जगह का थोड़ा सा दिक्कत है तो एक काम करते हैं इधर राइट कर देते हैं आपके लिए, ये आ जाएगा minus one is to power n minus two, n minus two factorial upon कितना आएगा ये, ये आएगा यहां पर n n minus one upon one into two कर दो ना, ये आ जाएगा x power n minus one और वन अपान एक्स का minus one upon x square. तो ये इस ढंग से चलता जाएगा। लास्ट हमारे पास होगा, देखो ये देखो डी एन लाग एक्स, तो one upon x, d n log x का हम क्या जानते हैं बच्चों, आपने स्टडी किया होगा d n log a x plus b, इसके लिए होता है यहां पर minus one is to power n minus one, n minus one factorial, है ना, a power n dividing by x plus b to the power कितना एन। तो इस फार्मूला का यूज करेंगे तो यहां पर इसके बेसिस पर काम करेंगे तो हमको मिलने वाला है minus one is to power n minus one, यहां पर आएगा एन माइनस वन फैक्टोरियल, <coughs> यहां पर आएगा एक्स है तो एक्स पावर कितना एन। ठीक, अब सबसे हम कॉमन निकालने वाले हैं। ये देखिए यहां पर x power n plus one, नीचे देखो यहां पर भी x power n plus one, यहां पर इसके साथ ऐड होगा तो इसका भी एन प्लस वन, सब जगह एन प्लस वन है। देखो यहां भी x power n plus one, तो हम लोग क्या करने वाले हैं देखो, और सभी में ये देखो आप ऐड करते जाओगे तो यहां से माइनस वन ऐड करोगे, एन ऐड करोगे तो एक माइनस है ना ये चलेगा, बाकी पूरा माइनस में आएगा, तो आपको मिलने वाला है देखो y n is equal minus one is to power n, n factorial आपने कॉमन निकाला और यहां पर x to the power n plus one हुआ, पहला रिमेनिंग हुआ लॉग एक्स, ये देखिएगा पहला लॉग एक्स हुआ और दूसरे में क्या बचेगा माइनस वन, तीसरे में minus one by two, minus one by three, last में बचेगा बच्चों वन बाई एन। अब कॉमन निकाल के देखिएगा आपको मिलना है। तो हमको यही क्या करना था, प्रूव करना था, सिद्ध करना था। ठीक है बच्चों, बस इसी ढंग से इसको क्या करना है, सॉल्विंग करना है। तो बच्चों मुझे उम्मीद है कि ये भी क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपको समझ में आएगा, बिल्कुल आना ही है। ठीक है, बस प्रैक्टिस करते रहो और यदि हमारा लेक्चर अच्छा लग रहा है तो कमेंट्स जरूर करो बच्चों, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, अपने दोस्तों को जरूर बताओ। धन्यवाद, नमस्कार।